नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number six exercise one point six का। If twice of son's age is added to father age, ठीक है, अगर सन की जो एज है उसको टू से मल्टीप्लाई करके फादर की एज में ऐड किया जाए तो उसका सम एटी सेवेंटी आएगा, और अगर फादर की एज को टू से मल्टीप्लाई करके सन की एज में ऐड किया जाए तो उसका आंसर नाइन्टी फाइव आएगा। तो हमने age of son and father find out करनी है, तो हमारे पास सन और एज फादर की जो एज फाइंड आउट करनी है हम उसको कह देते हैं लेट से जो सन एज है वो हमारे पास एक्स है और ये हमने फाइंड आउट करनी है, और जो फादर एज है वो है हमारे पास वाई और ये भी हमने फाइंड आउट करनी है। According to given condition, given condition के मुताबिक अगर सन की एज को टू से मल्टीप्लाई करके, सन की एज क्या है एक्स, इसको टू के साथ मल्टीप्लाई करके फादर की एज वाई में ऐड किया जाए तो हमारे पास आंसर सेवेंटी आता है। और अगर फादर की एज को if twice of father's age, अगर फादर की एज को टू से मल्टीप्लाई करके सन की एज में ऐड किया जाए तो आंसर हमारे पास नाइन्टी फाइव आता है। ठीक है, तो ये हमारे पास गिवन कंडीशन के मुताबिक हमारे पास दो साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस बन गई हैं। अब हमने इनको सॉल्व आउट करना है, हम इनको inversionmethod से सॉल्व आउट करेंगे। सबसे पहले हमने इसको मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो अभी हमने पिछले तीन क्वेश्चन किए हैं तो आपको मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करना आ गया होगा। सेवेंटी, नाइन्टी फाइव और यहाँ पे हमारे पास एक्स एंड वाई है टू वन वन टू। ठीक है, अब हमने इसको inversionmethod से सॉल्व करना है। इसको हम ए मैट्रिक्स का नाम देते हैं, इसको एक्स और इसको बी मैट्रिक्स का नाम देते हैं। ठीक है, अब हमारे पास यहाँ पे एक्स फाइंड आउट करना है तो ए को हम दूसरी तरफ ए ले जाएंगे, ए इनवर्स आ जाएगा। ठीक है, A inverse into B, this is known as equation number one. ठीक है, अब हम हमारे पास यहाँ पे बी, इस इक्वेशन में हमारे पास बी है लेकिन हमारे पास ए इनवर्स नहीं है। So we have to find A inverse first. A inverse हमारे पास क्या होता है, one by A determinant adjoint of A. ठीक है, अब हमारे पास ए क्या है इस मैट्रिक्स में, ए है हमारे पास टू वन वन टू। ठीक है, तो सबसे पहले ए इनवर्स फाइंड आउट करने के लिए we have to find A determinant. A determinant is equal to two, इस मैट्रिक्स को हम डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट कर लेंगे वन टू। ठीक है, अब हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करनी है, टू को टू के साथ मल्टीप्लाई किया फोर आ गया, दरमियान में माइनस का साइन, वन को वन के साथ मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया one, which is equal to three. Three is not equal to zero, which means that A inverse exist. ठीक है, it means that A determinant हमारे पास आ गया है थ्री। अब हमने क्या करना है, एडजॉइंट ऑफ ए फाइंड करना है।
एडजॉइंट ऑफ ए हमारे पास क्या है, ए हमारे पास ये मैट्रिक्स है, इन दोनों की जगह चेंज करनी है और इन दोनों के साइन, ठीक है, इन दोनों के साइन चेंज कर लिए। अब हमारे पास हमने A determinant and adjoint of की वैल्यू इसमें ए इनवर्स में पुट करनी है, तो हमारे पास आएगा A inverse is equal to A determinant हमारे पास आ गया थ्री, एडजॉइंट ऑफ ए हमारे पास आ गया है ये matrix two minus one minus one two, ठीक है। अब ए इनवर्स को इसमें पुट करेंगे, साथ में बी को भी पुट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास आ जाएगा एक्स, ए इनवर्स को पुट किया तो we get one by three two minus one minus one two, ये अभी हमने जो इनवर्स फाइंड कर दिया है और बी, ये अभी जो हमने ए इनवर्स फाइंड किया है वो ये है और बी हमारे पास सेवेंटी एंड नाइन्टी फाइव। अब हमने क्या करना है, वन बाई थ्री इधर ही रहेगा, इसको इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, टू को सेवेंटी के साथ मल्टीप्लाई किया we get one forty, plus के साइन दरमियान में आएगा, माइनस वन को नाइन्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई किया we get minus ninety five. अब हमने माइनस वन को सेवेंटी के साथ मल्टीप्लाई किया we get minus seventy plus ninety five को टू के साथ मल्टीप्लाई किया we get one ninety. Now x is equal to one by three, one forty minus ninety five minus seventy plus one ninety, x is equal to one by three, one forty में से नाइन्टी फाइव को माइनस किया we get forty five and minus seventy में से वन नाइन्टी को माइनस किया तो we get one twenty. Basically minus seventy को हमने वन नाइन्टी में से में प्लस किया है और वन नाइन्टी को वन सेवेंटी में से माइनस किया तो वी गेट वन ट्वेंटी। अब हमने थ्री को अंदर मल्टीप्लाई कर देना है, फोर्टी फाइव को जब हमने थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया और वन ट्वेंटी को भी थ्री से मल्टीप्लाई किया, x is equal to forty five को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आ गया फिफ्टीन एंड वन ट्वेंटी को थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया तो वी गेट फोर्टी, ठीक है। सो, अ, हमारे पास एक्स हमारे पास क्या है यहाँ पे एक्स वाई, ठीक है, ये मैट्रिक्स है और फिफ्टीन ट्वेंटी फोर्टी। अब हमने कंपेयर करना है, एक्स हमारे पास आ गया फिफ्टीन एंड वाई हमारे पास आ गया फोर्टी, मतलब सन की एज हमारे पास है, son age is equal to fifteen and father age is forty, ठीक है। So that is our answer. Hope so you so अभी हमने यहाँ पे एक्सरसाइज वन पॉइंट सिक्स के क्वेश्चन, चार क्वेश्चंस किए हैं, थ्री से लेके सिक्स तक। होप सो आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई और क्वेश्चंस भी करने हैं तो कोई और चैप्टर करना है, स्टार्ट करना है तो you can comment down below, I will do that. Okay ji, stay connected, Allah Hafiz, and please subscribe to my channel and stay connected. Allah Hafiz.